हेलो इग्नू स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे ही होंगे। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इग्नू एग्ज़ाम हॉल सेंटर में जाने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखें। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको इग्नू की ऑफिशियल वेबसाइट पे ये दिखा देता हूँ कि हॉल टिकट रिलीज़ हो चुका है। आप सभी लोग अपना अपना हॉल टिकट डाउनलोड कर लें। यहाँ पे आ रहा hall ticket December 2021 term and examination new, तो इसको आप लोग डाउनलोड कर लीजिए। अब मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ कि किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए इग्नू में एग्ज़ाम देने से पहले। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपको जो हॉल टिकट आपना ये जो डाउनलोड करेंगे, इसका आप एक प्रिंट निकाल लें। प्रिंट निकालने के बाद इसको या तो लेमिनेशन करवा लें या फिर ऐसे ही नॉर्मली अपने पास एक कागज़ के रूप में रख सकते हैं। कम से कम इसकी दो फोटोकॉपी आप करवा के रख लीजिए। ठीक है, उसके बाद आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है मैं आपको बता देता हूँ। वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिएगा, जिससे कि आप लोग अच्छे से प्रिपेयर कर पाए एग्ज़ाम को। तो सबसे पहले आप लोगों को हॉल टिकट लेके जाना है और इग्नू की जो आइडेंटिटी कार्ड होती है उसको भी आपको लेके जाना है। अगर आपके पास किसी कारण से आइडेंटिटी कार्ड नहीं है तो आप हमारे चैनल पे एक वीडियो है वो आप देख सकते हैं, या फिर आप कोई भी एक वैलिड आईडी कार्ड लेके जाइए, जैसे कि कोई भी गवर्नमेंट इशू जो भी आधार कार्ड जैसे पैन कार्ड हो गया, कोई भी एक डॉक्यूमेंट आप लेके जा सकते हैं। ठीक है, और सेकंड नंबर पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ कि आपको क्वेश्चन पेपर मिनिमम पंद्रह मिनट पहले मिल जाएगा। ठीक है, जिससे कि आप लोग क्वेश्चन पेपर को अच्छे से पढ़ सको, समझ सको और उसके आंसर देने के लिए आप पंद्रह मिनट का समय आपको मिल जाता है कि आप पहले से क्वेश्चन पढ़ लो और उसके बाद आराम से दो घंटे या तीन घंटे जैसे भी आपको मिलेगा आंसर लिखने का टाइम, आप आंसर लिख सकते हो। ठीक है, इसमें एक चीज़ और देखिए, देखने वाली बात यह है कि आपका जो एग्ज़ाम होगा वो दो घंटे का भी हो सकता है, तीन घंटे का भी हो सकता है। डिपेंड करता है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो पचास अंक का है या सौ अंक का है या सत्तर अंक का है। देखिए, मैं एक क्वेश्चन पेपर आपको दिखा देता हूँ, एक सेकेंड। इसमें देखिए, इसमें लिखा हुआ है थ्री आवर और मिनिमम मार्क्स हंड्रेड। ठीक है, ये क्वेश्चन पेपर है इग्नू की ऑफिशियल वेबसाइट से आप क्वेश्चन पेपर भी डाउनलोड कर सकते हैं प्रीवियस ईयर के, जिससे कि आप लोगों को पता चल सके कि एग्ज़ाम कैसे आते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट पे अब आप हम आते हैं, एक सेकेंड रुकिए, आपको मैं दिखा देता हूँ कि ये देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन में यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप हिंदी या इंग्लिश मीडियम में कोई भी एक मीडियम चूज़ कर सकते हैं। अगर आपका एग्ज़ाम अगर आपको हिंदी में देना है तो आप आंसर शीट में हिंदी लिख के फिर एग्ज़ाम लिखिएगा, अगर इंग्लिश में देना है तो इंग्लिश लिख के फिर उसके बाद आप एग्ज़ाम को स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है, आपको एग्ज़ाम स्टार्ट होने से पंद्रह मिनट पहले एग्ज़ाम हॉल में एंटर कर लेना चाहिए।
मैं तो ये कहूँगा कि आप घर से एक घंटे पहले ही आप एग्ज़ाम सेंटर में पहुँच जाइए, ठीक है, जिससे कि आप रिस्क ना लो। मिनिमम जैसे कि आपका एग्ज़ाम दो बजे से स्टार्ट होगा तो आपको दो पंद्रह तक वहाँ पे पहुँच जाना है, उसके बाद आपको एंट्री नहीं मिलेगी। लेकिन आप एक पैंतालीस पे पहुँच जाओ, एक चालीस पे पहुँच जाओ, कोई इशू नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग अब चर्चा कर लेते हैं। इसमें आपको कोई भी एक्स्ट्रा सीट नहीं मिलेगी, जो भी आपको एक सीट मिलेगी बीस पेज की होगी, उसके बाद आपको कोई भी एक्स्ट्रा शीट नहीं मिलेगी। बीस पेज या तीस पेज की होती है, ये कंफर्म अभी आपको नहीं बता सकता, डिपेंड करता है कि एग्ज़ाम आपका कौन सा है, ठीक है। आपको आंसर का जो वर्ड लिमिट होता है वो क्वेश्चन पेपर पे पहले से लिखा हुआ रहेगा। जैसे कि मैं एक क्वेश्चन पेपर दिखा देता हूँ, इसमें वर्ड लिमिट जो भी लिखा रहेगा, जैसे इसमें लिखा हुआ है this paper contain three section, answer the question as per instruction given in each section. तो आप देख लीजिएगा, आपके क्वेश्चन पर ये लिखा रहेगा कि आपको कैसे, कितने वर्ड लिमिट में देना है, ठीक है। तो इन बातों का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। और क्वेश्चन पेपर को आप पढ़ के जाइएगा पहले, जो भी आपका एग्ज़ाम होगा पहले आप क्वेश्चन पेपर इग्नू की वेबसाइट से डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। और सबसे ज़रूरी बात मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप इग्नू एग्ज़ाम में चीटिंग करते हो, चीटिंग करते हो या कोई भी नकल करते हुए पकड़े जाते हो तो आपके ऊपर लीगल एक्शन भी लिया जा सकता है और आपको जेल भी हो सकती है और आपका पेपर कैंसिल हो सकता है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, impression will be reported to police. तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिए, ठीक है। और आपको एग्ज़ाम, जो भी एग्ज़ाम सीट आपको मिलेगी उसको आपको बाहर लेके नहीं जाना एग्ज़ाम हॉल के, एग्ज़ाम हॉल के अंदर ही आपको एग्ज़ाम देना है। और एग्ज़ाम देते वक्त आप कोशिश ये कीजिएगा कि समय के साथ साथ क्वेश्चन का आंसर दीजिए, जिससे कि आपको एक्स्ट्रा टाइम लेने की ज़रूरत ना पड़े। और इग्नू एक्स्ट्रा टाइम नहीं देती, ना कोई चीटिंग करवाती है, ना कोई नकल करवाती है। तो ये अगर आपके मन में कोई भी वहम है कि हम एग्ज़ाम चीटिंग करके पास हो जाएंगे या कैसे भी पास हो जाएंगे, तो आपको पढ़ के जाना पड़ेगा तो ही आप एग्ज़ाम में पास हो सकते हो, ठीक है। तो इन बातों का ज़रूर ध्यान रखिए आप। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरीके की इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।